नमस्कार किसान भाइयों, मैं विकास गौड़ आपको एक अच्छी जानकारी देने वाला हूँ कि आलू की खेत में अपनी आल कटवाएँ या दवाई लगाएँ। तो देखिए, अगर आपके में आल ज़्यादा है तो आपको आल कटवानी चाहिए इस प्रकार से, जैसे कि ये आल है तो इसको तो आपको कटवाना चाहिए मजबूरी, मजदूरी पे। अगर किसान भाइयों आपके में ये जैसे ये घास है तो आप इसमें अगर कटवा दोगे तो ये दोबारा आएगी। तो आपको मैं बताऊँ, ये मजदूरों ने दोबारा काट ली थी, मतलब घास काटने वाले लोगों ने यहाँ पे देखो काट लिया था ये, फिर ये दोबारा हरिया के आ रहा है। तो इस वजह से इस कंडीशन में आपको दवाई लगाना ज़रूरी हो जाता है। इस समय हम आल नहीं कटवानी है, फिर हमें दवाई लगानी है। ये भी एक कंडीशन होती है कि आल हम कब कटवाएँ और दवाई हम कब लगवाएँ। अगर आपके में घास ज़्यादा है तो हमेशा पहले दवाई लगाइए, ज़रूरत पड़ने पर आप आल कटवा सकते हो, नहीं तो आप उसको आसानी से करवा सकते हो। क्योंकि देखिए, अगर मैं इसमें मजदूरी पे कटवाता हूँ फिर भी ये दोबारा मेरी घास हो जाएगी और इससे आलू छिपने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रहेगी। तो इसको देखते हुए आपको मैं बता रहा हूँ कि ऐसी कंडीशन में अपने खेत में आपको आल ज़रूर मतलब मरवानी है दवाई द्वारा, कटवानी नहीं है। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें हम दवाई कौन सी लगा रहे हैं और कितनी डोज लगा रहे हैं। तो देखिए, ये चार बीघे का खेत है, यानी एक एकड़ से थोड़ा कम है, और इसमें जो दवाई लगा रहे हैं वो लगा रहे हैं हम paraquat dichloride 24% SL, जो ग्रामेक्स नाम से आता है। किसी भी कंपनी का ले सकते हो आप, सेंटा का ले सकते हो, किसी भी कंपनी का ले सकते हो। ये मैं लोकल कंपनी का ये इमरजेंसी में जो मिल गया वो ले आया हूँ मैं। तो ये मैं एक एकड़ में लगा रहा हूँ एक लीटर, जबकि एक एकड़ से काफ़ी कम है मेरा, एक बीघा कम खेत है, चार बीघा ही है, मान लेते हैं चार बीघा में लगवा रहा हूँ। तो और ये देखिए, इस प्रकार अगर आल है तो आल कटवाना ज़रूरी है। किसान भाइयों, जब हमने इसमें तीसरे दिन आके देखा तो आप देख रही हो ये घास है, ये बिल्कुल हरी है और ये भी आप देख रही हो। लेकिन अगर आप इधर आके देखोगे कि इधर जो हमने दवाई लगाई है तो देखो आप यहाँ पे देख पा रही हो इसकी घास से लेके सब कुछ ख़त्म हो चुका है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि अगर आपके में घास है, अब जैसे ये दोबारा आपको बताएं, किसी ने ये काटा था, ये दोबारा हरिया के आ रहा था, लेकिन दवाई लगने से ये यहीं नष्ट हो गया। इस वजह से कह रहा हूँ मैं कि आप अगर उस खेत में, जिस खेत में घास हो उस खेत में अगर दवाई लगाओगे तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट है आपके लिए। अगर आपके में आल ज़्यादा है तो हाथों से कटवा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है मजदूरी पे। लेकिन अगर आपके में घास ज़्यादा है तो दवाई ही ज़रूर लगाएं और बाकी कुछ लगाएं या ना लगाएं, क्योंकि इससे आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा। जैसे आप देख पा रहे हो बिल्कुल साफ हो चुके हैं बेड और इसमें अच्छी खासी आपका आलू छिपेगा नहीं, आराम से दिखेगा। तो ये जानकारी आपको देना चाह रहा था मैं। तो वीडियो में बने रहने के लिए और वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद है। नमस्कार, धन्यवाद। और देखिए इधर हमने दवाई नहीं लगाई है तो इधर पूरा आप देख रहे हो आलू बचा हुआ है। ये देखिए इधर हमने दवाई नहीं लगाई है दो बेड पे, ये आपको दिखाने के लिए। तो ये देखिए उधर लगाई है तो उधर भी नष्ट है, यहाँ दवाई नहीं लगाई है तो ये आलू आज भी है और इसकी आलू भी आपको दिख जाएगी और घास भी दिख जाएगी। देखो ये तो घास है और ये इसका पाल है जो आप देख रहे हो, आलू की बेल है। तो किसान भाइयों ये थी जानकारी जो कि आपके लिए हमने दी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।